हेलो गाइस, आज मैं बना रही हूँ मसाला प्याज रोटी और इसे हम tandoori roti का इफ़ेक्ट देंगे गाइस और इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। यकीन मानो अगर एक बार बनाओगे ना तो बार बार गेहूँ का आटा बचा के रखोगे ऐसा रोटी बनाने के लिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक कप गेहूँ का आटा, उसमें मैंने थोड़ा शुगर ऐड किया है, थोड़ा मैंने सोडा ऐड किया है, थोड़ा नमक और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी देकर हम इसे थोड़ा टाइट गूंद लेंगे, ये देखिए, और इसे 10 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने देंगे।
और।
तब तक हम प्याज की स्टफिंग बनाएँगे गाइस। तो प्याज की स्टफिंग के लिए सबसे पहले मैंने प्याज लिया, थोड़ा मैंने धनिया पत्ता लिया, धनिया पत्ता को भी हम चॉप काट लेंगे। और यहाँ पे मैंने हरी मिर्च लिया है, थोड़ा नमक और रेड चिल्ली पाउडर लिया है। ये देखिए, बस ये पांच चीज़ लगेगा और पांचों चीज़ को अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे हाथों से ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, और यहाँ पे 10 मिनट के बाद आटा कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया है गाइस। और इसे थोड़ा सा हम लोई लेंगे, नॉर्मल लोई, और इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे गाइस। ये देखिए, नॉर्मल रोटी की तरह से कम छोटा हम बेलेंगे पूड़ी की साइज़। और यहाँ पे मैंने जो प्याज की स्टफिंग लिया है उसके ऊपर हम डाल देंगे और हल्के हल्के हाथों से हम इसे दबा देंगे। ये देखिए, प्याज बिल्कुल रोटी में चिपक गया है और इसके ऊपर थोड़ा बेल देंगे। और tandoori roti का इफ़ेक्ट देने के लिए इसके पिछले हिस्से में हम थोड़ा पानी लगाएंगे और गरम तवे पे हम इसे चढ़ा देंगे। एक मिनट के लिए हम इसे कुक होने देंगे गाइस। ये अच्छे से सिक जाए तब इसे तवे को पलट कर हम इसे सेक लेंगे चारों तरफ। और ये रेडी है, ये देखिए। और बिल्कुल ईज़िली ये, ये देखिए इस तवे से निकल गया है। और दूसरे रोटी को भी हम इसी तरीके से बेल लेंगे। उसके ऊपर मैंने डाला है प्याज, थोड़ा मैंने बेलन से बेल दिया और सेम प्रोसेस इस रोटी में भी करेंगे। और पिछले हिस्से में हम पानी थोड़ा लगाएंगे, ये देखिए, और गरम तवे पे मैंने चढ़ा दिया। इसमें पूरा बबल्स आ गया, ये अच्छे से कुक हो गया है। फिर इसे तवे को पलट कर अच्छे से सेक लेना है, बिल्कुल तैयार है गाइस। और इसे थोड़ा बटर लगा दीजिए और बटर के साथ।